आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एकदम टेस्टी सा GRILLED CHICKEN की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। ऑलरेडी ये कॉन्टिनेंटल रेसिपी है। मैं आप लोगों के साथ कॉन्टिनेंटल रेसिपी की शेयर कर रहा हूँ, तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार घर पे जरूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और ये हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हेलो एंड welcome दोस्तों, मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं desichaska kitchen। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों, वीडियो पर लास्ट तक बने रहे।
Grilled chicken बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों का ज़रूरत पड़ेगा वो हमारे पास में है। तो देखिए हमने यहाँ एक पीस लेग लिया हुआ है, एक ब्रेस्ट भी है, ये मार्केट में ईजिली मिल जाएगा। तो हम यहाँ GRILLED CHICKEN के साथ कुछ वेजिटेबल्स यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मेरा जो वेजिटेबल्स है, तो मैंने यहाँ कुछ बीन्स लिया हुआ है, करीबन सात आठ पीस होगा, और मैंने यहाँ कैरोट लिया हुआ है, मतलब गाजर, तो गाजर एक पीस के करीबन है। और यहाँ मैंने शिमला लिया हुआ है, शिमला ज़्यादा नहीं है, आप छोटा साइज़ का एक शिमला है, आप चाहे तो ब्रोकली भी ले सकते हैं। GRILLED CHICKEN के साथ ब्रोकली का कॉम्बिनेशन अच्छा होता है, बट मेरे पास वो है नहीं, तो मैं फ़िलहाल यूज़ नहीं कर रहा। तो यहाँ हम वेजिटेबल्स को साइड में रख लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हम साइड कर दिए। अब इसको करेंगे मैरिनेशन। देखिए इस तरह से आपको भी मैरिनेशन करना है। तो मैंने यहाँ चार से पाँच पीस गोलकी था ब्लैक पेपर, उसे मैं क्रश करके इस चिकन के ऊपर डाल दिए। तो आपको भी इस तरह से चिकन के ऊपर ऐड कर लेने हैं। तो देखिए सॉल्ट भी मैंने बीच बीच में ऐड कर दिया। तो सॉल्ट डालने के बाद टोमेटो केचप, या फिर आपके पास अगर एच पी सॉस है तो यहाँ एच पी सॉस तो नॉर्मल घरों में तो नहीं होता है, वो तो सबको मालूम है, तो यहाँ टेंशन लेने वाला बात नहीं है। तो एच पी सॉस नहीं है तो नॉर्मली हम लोग टोमेटो केचप भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए टोमेटो केचप यूज़ करने के बाद हम यहाँ पे Soy Sauce लेंगे। Soy Sauce एक चम्मच के करीबन हम यूज़ करेंगे। तो देखिए इसे हम मैरिनेट कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीक़ा से, आपको भी इस तरह से मैरिनेट कर लेना है। और हम लास्ट में कुछ गार्लिक चॉप करके रखे थे, उसे भी हम यहाँ ऐड कर देते हैं। देखिए कुछ इस तरीक़ा से आपको भी ऐड कर लेने हैं। फाइनली GRILLED CHICKEN का जो हमारा मैरिनेशन होता है वो हमारा रेडी हो चुका है। तो देखिए ये हमारा इस तरह से रेडी हो चुका है। ये ग्रिलर वाला नॉन स्टिक जो है मार्केट में ईजिली मिल जाता है। अगर मार्केट में आपको ईजिली नहीं मिलता है तो आप नॉन स्टिक ग्रिलर बोल के फ्लिपकार्ट या फिर अमेज़न से मंगा सकते हैं। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ईजिली वहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ हम दो चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड किए हुए हैं। आपके पास अगर Olive Oil है तो Olive Oil ज़्यादा बेस्ट होगा। तो चलिए हम जो मैरिनेट करके रखे थे चिकन को हम ग्रिलर में डाल देते हैं। ग्रिलर में डालने के बाद इसे हम दो मिनट तक, ज़्यादा नहीं दो मिनट तक इसे एक बार फोल्ड करेंगे। देखिए जो हमारा ग्रिलर है उसमें हम थोड़ा सा दो मिनट पकने देंगे। आपको भी इस तरह से दो मिनट पका के उसके बाद इसको पलट देना है। और फ्लेम, गैस का फ्लेम जितना लो हो सके उतना आपको लो रखना है। ज़्यादा गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है। ज़्यादा गैस का फ्लेम हाई रहेगा तो जलेगा। तो हमें इसे छः छः मिनट करके दोनों साइड से पकाना। तो एक साइड जैसे हम अभी इसको ढक दिए तो एक साइड से छः मिनट पकेगा, तो छः मिनट तक पकेगा, तब तक इसको हम ब्रेक कर देते हैं। तो वो अपना पक रहा है साइड से। तो चलिए बॉइल्ड वेज को हम बॉइल्ड कर लेंगे। तो बॉइल्ड वेज हम बॉइल्ड करने समय ज़्यादा हम पानी यूज़ नहीं किए, हल्का सा पानी यूज़ किए, हल्का सा। इसे जो बॉइल्ड करेंगे ना हम तो पूरा फुल्ली बॉइल्ड नहीं करेंगे, हाफ बॉइल्ड करेंगे, क्योंकि कॉन्टिनेंटल फूड है, कॉन्टिनेंटल फूड थोड़ा सा कच्चा ही रहता है।
तो ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि आपको कच्चा ही रखना है, हल्का पका सकते हैं, जितना आपको, जितना आप खाते हो उतना आप पका सकते हो। तो हमारा बॉइल्ड वेज पक चुका है, तो चलिए इसे हम छान के साइड में रख लेते हैं, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। तो जैसा कि हमने वीडियो में कहा था, GRILLED CHICKEN को छः छः मिनट दोनों साइड से पकाना है, तो एक साइड छः मिनट पक चुका है हमारा। ऐसा नहीं है, अगर आप चेक करके देख लें, अगर आपको थोड़ा हल्का कच्चा लगे तो आप और भी ज़्यादा पका सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि छः मिनट तक ही पकाना है, तो एक दो मिनट आगे चल जाएगा, लेकिन हाँ इतना कंफर्म है कि छः सात आठ मिनट तक ये एक साइड से अच्छा से पक जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, चिकन है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट इसका जो टेस्ट आएगा ना, जो रिजल्ट आपको मिलेगा ना, वो एकदम नेक्स्ट लेवल का होगा, क्योंकि ये GRILLED CHICKEN है। नॉर्मली मैरिनेशन इसका जो है ना वो एकदम अलग है, इसका टेस्ट एकदम अलग ही लेवल का आएगा। तो एक बार आप टेस्ट करें, दोबारा आके कमेंट करके जाइएगा कि हाँ GRILLED CHICKEN का जो रेसिपी आपने बताया था desichaska kitchen वाले ने बहुत ही परफेक्ट बताया था और बहुत ही अच्छा और बहुत ही टेस्टी शानदार था। तो देखिए हमने यहाँ गार्लिक डाल दिया और जो हमने छान के रखा था बॉइल्ड वेज को, उसको भी हम यहाँ ऐड कर देंगे। तो यहाँ हमने दो चार पीस ब्लैक पेपर था गोल की, उसे क्रश करके यहाँ डाल दिया। तो हल्का नमक भी ऐड कर देंगे। देखिए इस तरह से आपको भी थोड़ा सा नमक ले लेना है, गोल की और नमक बस, और ज़्यादा कुछ इसमें दिमाग नहीं लगाना है, बस ये हल्का सा सौते हो जाएगा। नॉर्मली आप बॉइल्ड वेज को अगर डेली सौते करके खाएंगे ना, बॉइल्ड वेज जो होता है ना शरीर में बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी। तो यहाँ हम इस टॉपिक को बाद में बात करते हैं। तो देखिए यहाँ हमारा बॉइल्ड वेज दो मिनट तक हम इसे सौते करने के बाद ये हमारा रेडी हो जाएगा, तो इसे हम साइड में कर लेते हैं। तो यहाँ हमारा फाइनली GRILLED CHICKEN दोनों साइड से पक चुका है। तो देखिए कितना देखने में सुंदर लग रहा है। देखिए अब हमसे रहा नहीं जाएगा दोस्तों, क्या आपको खाना है?
ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
GRILLED CHICKEN का रेसिपी आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट पे जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाला घंटी को दबाना ना भूलें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आप लोग वीडियो देखते हो बट वीडियो को एंड तक नहीं देखते हो, इसलिए आप लोग प्रॉपर समझ नहीं पाते हो। तो फ्रेंड्स आप लोगों ने बहुत सा ऐसा वीडियो देखा होगा जो वीडियो को फर्स्ट में स्टार्टिंग में बोलता है कि वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और सब्सक्राइब कर दे। मैं ऐसा आप लोगों से कुछ नहीं बोलता है, बट मैं बोलते हैं आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको ठीक से समझ में आए। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं।